हेलो एवरीवन, कैसे हो सब लोग? उम्मीद है कि सब बहुत अच्छे से होंगे। इस वीडियो में हम डिस्कशन करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के सेकंड पार्ट के सॉल्यूशन के बारे में। अगर आपने इससे प्रीवियस वीडियो अभी तक नहीं देखा, साथ ही साथ आने वाले वीडियोस का सॉल्यूशन देखना चाहते हो तो कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कर लोगे। क्वेश्चन नंबर सेकंड क्या है? What property of sulphuric acid is exhibit in the following cases? अच्छा, हमें Sulphuric acid के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स, कुछ प्रॉपर्टीज को बताना है यहाँ पे। जैसे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, H two S O four जो होता है वोलाटाइल होता है, नॉन वोलाटाइल भी होता है, रैपिडली रिएक्ट करता है, स्ट्रॉन्ग एसिड होता है, किंग ऑफ एसिड बोला जाता है इसको। इसी में से कुछ प्रॉपर्टी को हमें यहाँ पर बताना है, ठीक है। चलो देख लेते हैं। ए पार्ट में दिया है in the preparation of HCl, यानी जब HCl का प्रिपरेशन होता है, है ना, when it react with sodium chloride, it react मतलब H two S O four react, है ना। तो ए पार्ट में आते हैं। ए पार्ट में क्या है कि when it react with sodium chloride, यानी कि जब H two S O four, H two S O four इसका रिएक्शन आप Sodium chloride के साथ करते हो, है ना, तो ये हमारे रिएक्टेंट हो जाएँगे। तो किसका फॉर्मेशन होता है? HCl का फॉर्मेशन होता है। डबल डिस्प्लेसमेंट आप कर भी सकते हो। डबल डिस्प्लेसमेंट में एक आपको मिलेगा N A two S O four, N A two S O four, और उसके साथ साथ क्या निकलेगा, दैट इज एच, एक सेकेंड, HCl है ना, HCl gas जो है यहाँ से आपको रिलीज होता हुआ नजर आएगा। बैलेंस्ड करना चाहो आप कर सकते हो, ठीक है। ये आपका हो गया। तो यहाँ पर H2SO4 ये जो आपको दिख रहा है, इसका कौन सा प्रॉपर्टी शो होता हुआ आपको नजर आ रहा है? तो यहाँ पर सिंपल फॉर्म में हम लोग लिख सकते हैं H2SO4 जो है वो नॉन वोलाटाइल है, है ना। तो लिख देंगे here H2SO4 is non volatile nature, H2SO4 is, is non volatile, non volatile in nature, है ना, या H2SO4 is non volatile nature, ऐसे भी आप लिख सकते हो। अब नॉन वोलाटाइल क्या होता है? नॉन वोलाटाइल मतलब होता है which can not be vaporized, है ना, कैन नॉट बी वेपराइज्ड, जो वेपर का फॉर्मेशन नहीं कर सकता। अगर यहाँ पर H2SO4 vapour का फॉर्मेशन कर लेता ना, तो फिर HCl बनना बहुत ही ज्यादा मुश्किल हो जाता। इसीलिए यहाँ पर H2SO4 किस फॉर्म में है, दैट इज पाउडर्ड फॉर्म में आपको देखने को मिलेगा, यानी कि नॉन वोलाटाइल फॉर्म में आपको देखने को मिलेगा। जैसे वाटर है, वाटर को अगर आप जब गर्म करते हो, है ना, वाटर को जब आप हीट करते हो तो वो वेपर का फॉर्मेशन करने लगता है, इसका मतलब वो है वोलाटाइल इन नेचर। जबकि H2SO4 जैसे अमोनिया हो गया, ग्लूकोज हो गया, शुगर हो गया, ये नॉन वोलाटाइल्स हैं। नॉन वोलाटाइल्स मतलब इसको गर्म करोगे तो वेपर नहीं बनाएँगे कभी, है ना।
चलो ये समझ गए, बी पार्ट में आते हैं। बी पार्ट में हमारे पास क्या दिया हुआ है, that is when concentrated sulphuric acid, ठीक है, react with copper to produce sulphur dioxide gas. अच्छा, यानी कि जब H two S O four जो है, H two S O four react करता है किसके साथ, Copper के साथ, तो ये किसका फॉर्मेशन करता है, एस ओ टू गैस का फॉर्मेशन करता है। अलॉन्ग विथ एस ओ टू के साथ और क्या बनाएगा, एक प्रोडक्ट तो हमें दिया गया है कि एस ओ टू बनाएगा, उसके साथ साथ यहाँ पर H two S O four कैसा है, as a oxidising agent work करेगा और सी यू को कन्वर्ट कर देगा ये सी यू एस ओ फोर में, है ना, C U S O four में, और उसके साथ साथ वाटर भी रिलीज करेगा, है ना, वाटर भी रिलीज करेगा। बैलेंस करना चाहे तो आप कर सकते हो, ठीक है, ये मैं आपके ऊपर छोड़ देता हूं, ठीक है। चलो आ जाओ, यहां पर हमारे पास H two S O four का कौन सा नेचर को शो कर रहा है, तो यहां पर H two S O four कैसा है, तो H two S O four के ऑक्सीडाइजिंग नेचर को ये शो कर रहा है। कैसा, that is oxidising, oxidising nature को ये शो कर रहा है, ठीक है, ऑक्सीडाइजिंग नेचर। अब आप बोलोगे सर ऑक्सीडाइजिंग नेचर शो तो कर रहा है, बट किसको ऑक्सीडाइज कर रहा है ये भी तो बता दो, है ना। तो यहां पर हमारे पास कौन सा हो रहा है, सी यू जो है वो ऑक्सीडाइज हो रहा है। सी यू क्या हो रहा है, ऑक्सीडाइज हो रहा है किसमें, that is C U S O four में, है ना। सी यू ऑक्सीडाइज हो रहा है किसमें, that is C U S O four में। इस बेसिस पे आप एकदम सिंपल फॉर्म में क्या कर सकते हो, इसका आंसर कर सकते हो। एकदम सही आंसर करना है, सटीक आंसर करना है, कोई लेफ्ट कोई राइट नहीं, एकदम आराम से आंसर करो और एकदम तहलका मचा दो। उम्मीद है कि ये पार्ट भी आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में क्वेश्चन नंबर थर्ड के थर्ड क्वेश्चन के सॉल्यूशन के साथ। तब तक के लिए अच्छे से पढ़ाई करते रहो। All the very best for your upcoming examination.